हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। झारखंड में चुनावी रण, Loksabha chunav के चौथे चरण का थमा चुनावी शोरगुल। कल 13 मई को सुबह 7 बजे से होगा मतदान। झारखंड में Loksabha chunav के चौथे चरण के मतदान के लिए चुनाव प्रचार शनिवार शाम 5 बजे समाप्त हो गया है। अब कल 13 मई को खूंटी, सिंहभूम, लोहरदगा और पलामू में सुबह 7 बजे से 5 बजे तक मतदान होगा। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में सुरक्षा के व्यापक प्रबंध किए गए हैं। इस चरण में अधिकांश ग्रामीण एवं दुर्गम क्षेत्र में मतदान केंद्र होने की वजह से चुनाव शांतिपूर्ण एवं निष्पक्ष संपन्न कराना बेहद ही चुनौतीपूर्ण है। जो है चुनाव मैदान में उतरे 45 प्रत्याशियों में 6 महिला है। लोहरदगा में एक भी महिला प्रत्याशी नहीं है। चुनाव आयोग के आंकड़ों पर नजर डालें तो सिंहभूम में 14, खूंटी में 7, पलामू में 9 और लोहरदगा में 15 प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला कल 13 मई को यहां की जनता करने जा रही है। चौथे चरण के Loksabha chunav के लिए चुनाव प्रचार समाप्त होते ही राजनीतिक दलों के द्वारा जीत के दावों का दौर शुरू हो गया है। 2019 के चुनाव में 4 में से 3 सीटों को जीतने में सफल रही भारतीय जनता पार्टी का मानना है कि झारखंड की सभी 14 सीटों को जीतने का लक्ष्य के तहत इन 4 सीटों पर जीत जरूरी होगी। झारखंड बीजेपी मीडिया प्रभारी शिवपूजन पाठक ने दावा करते हुए कहा है कि राज्य की जनता मोदी जी को एक बार फिर देश का प्रधानमंत्री बनाना चाहती है। इसके तहत सिंहभूम सहित सभी चारों लोकसभा क्षेत्र में कमल जरूर खिलेगा। इधर इंडिया गठबंधन के तहत चुनाव मैदान में उतरी कांग्रेस ने दावा किया है कि झारखंड के पहले चरण के हो रहे चुनाव में सभी चारों सीट इंडिया गठबंधन के खाते में आएगा। इन चारों सीटों में से 2 पर कांग्रेस और एक पर झामुमो और एक पर राजद चुनाव लड़ रही है। नौकरों के पास करोड़ों तो मालिकों की तिजोरी में कितना माल होगा। झारखंड में ED के एक्शन पर बोले पीएम मोदी। चतरा के सिमरिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि 2024 का चुनाव केवल सरकार बनाने का चुनाव नहीं है, ये देश बनाने का चुनाव है। ये चोर लुटेरों से देश को बचाने का चुनाव है। आपके बच्चों का भविष्य सुरक्षित करने का चुनाव है। आप तो जानते हैं ना कि वे कौन लोग हैं जिनसे देश को बचाना बहुत जरूरी है। झामुमो, कांग्रेस और इंडिया गठबंधन के कारनामे सोच और दिशा है। देश को बचाना समय की सबसे बड़ी मांग है। पीएम ने आगे कहा है कि आपने देखा कैसे झामुमो और कांग्रेस के ठिकानों से नोटों के पहाड़ निकल रहे हैं। यहाँ मंत्री, मंत्री का पीए, पीए का भी नौकर, मैंने कभी इतना नोट नहीं देखा। यहाँ नोटों का पहाड़ उगाने का काम झामुमो कांग्रेस कर रहा है। बेशर्मी देखिए कि इतनी नोट निकलने के बाद शर्म से माथा झुक जाए, लेकिन ये ऐसे बेशर्म हैं कि उनको कोई परवाह नहीं है। तब देश के लिए संकट और गहरा हो जाता है। जब कर्मियों के घरों से करोड़ों मिल रहे हैं तो मालिकों की तिजोरी में कितना काला धन होगा। कांग्रेस के सांसद के पास 300 करोड़ से ज्यादा कैश मिला। नोट गिनने वाली मशीन फंसने लगी।
दो सौ तेरह मतदान केंद्रों के लिए पोलिंग पार्टियां रवाना। पलामू संसदीय सीट पर चुनाव को लेकर पलामू जिला प्रशासन ने सभी तैयारियां पूरी कर ली है। कल तेरह मई को होने वाले मतदान को लेकर शनिवार को दो सौ तेरह बूथों के लिए जीएलए कॉलेज स्थित डिस्पैच सेंटर से पोलिंग पार्टियां रवाना हुई। इनमें डाल्टनगंज विधानसभा के सैंतालीस, विश्रामपुर के बारह, छतरपुर के संतानवे व हुसैनाबाद के संतावन बूथों के लिए पोलिंग पार्टियां रवाना हुई हैं। इसी तरह शनिवार को कुल आठ सौ बावन मतदान कर्मी चुनाव कराने के लिए गए। मतदान कर्मियों की रवानगी के पूर्व जिला निर्वाचन पदाधिकारी शाह उपायुक्त शशि रंजन ने कई बिंदुओं पर ब्रीफ किया। इससे पूर्व जीएलए कॉलेज परिसर में विधानसभा वार अलग अलग काउंटर बनाए गए थे, जहां संबंधित बूथों के कर्मियों को मतदान सामग्री उपलब्ध कराया गया। इसके बाद जो है उसका मिलान किया गया। प्रतिनियुक्ति कर्मी सुबह सात से ही जो केंद्र पर पहुंच गए थे। रांची में कार से चार लाख छप्पन हजार बरामद, तीन पकड़ाई। Loksabha chunav को लेकर रांची पुलिस अलर्ट मोड पर है। इसी क्रम में विधानसभा थाना क्षेत्र की पुलिस ने शनिवार को देर शाम एक लाल रंग की स्विफ्ट कार से चार लाख छप्पन हजार रुपए बरामद किया गया है। मामले में पुलिस ने रवि कुमार राय और दो अन्य लोगों को पकड़ा है। इनके पास से रुपए बरामद किए गए हैं। बताया जा रहा है कि ये लोग रुपए सूद पर लगाते हैं, वही रुपए वसूल कर आ रहे थे। सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि हथियार लेकर कोई जाने वाला है, इसी को लेकर चेकिंग शुरू की गई। इस क्रम में एक कार से रुपए बरामद किए गए, तीन लोगों को पकड़ा गया है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। रांची के धुरवा डैम में नहाने के दौरान डूबे दो छात्र, अब तक नहीं मिला शव। नगड़ी थाना इलाके के धुरवा डैम में दो स्कूली छात्र डूब गए। बताया जा रहा है कि नहाने के क्रम में दोनों डैम में बने खतरे के निशान के पार गए, जिससे दोनों डूब गए। नगड़ी थाना प्रभारी अभिषेक राय की देखरेख में स्थानीय गोताखोर और एनडीआरएफ की टीम शनिवार को दोनों छात्रों की खोजबीन की। हालांकि देर शाम तक दोनों नहीं मिले, जिसके बाद खोजबीन रोक दी गई। थाना प्रभारी ने बताया है कि रविवार प्रातः से पुनः स्थानीय गोताखोर और एनडीआरएफ की टीम शव की तलाश करेंगे। दोनों धुरवा के प्रभात तारा स्कूल के छात्र थे। बताया जा रहा है कि दोनों छात्र नहाने के क्रम में डूब गए। नहाने के दौरान दोनों खतरे के निशान के ऊपर चले गए और डूबने लगे। उस समय किसी गोताखोर के मौजूद नहीं रहने से दोनों छात्र डूब गए और दोनों को नहीं बचाया जा सका। मतदान से अड़तालीस घंटे पहले सीमा होगी सील। थाना क्षेत्र से सटे झारखंड राज्य में तेरह मई को कराए जाने वाले मतदान के मद्देनजर झारखंड राज्य के नगर उंटारी थाना अंतर्गत बिलासपुर गांव के पास रांची रीवा राष्ट्रीय राजमार्ग बॉर्डर पर बैरिकेडिंग व सीसीटीवी कैमरे लगाकर आने जाने वाली छोटी बड़ी गाड़ियों की चेकिंग की जा रही है। एसआई संजय पासवान ने बताया कि उच्च अधिकारियों के निर्देश पर चेकिंग की जा रही है। मतदान से अड़तालीस घंटे पहले बॉर्डर सील कर दिया जाएगा। इस मौके पर प्रशासनिक अधिकारी जितेंद्र कुमार के साथ पुलिस लोकेश पासवान, शाहदेव मुंडा, सुधीर कुजू मौजूद थे।
करंट लगने से मासूम बच्चे की मौत, घर के बाहर खेल रहा था बच्चा, ग्रामीणों ने किया सड़क जाम। गिरिडीह के गांवा थाना क्षेत्र के बिरने में करंट लगने से बच्चे की मौत हो गई। घटना के बाद इलाके में कोहराम मच गया। मृतक बच्चा बिरने निवासी सुधीर यादव का चार वर्षीय पुत्र प्रिंस कुमार था। परिजनों के अनुसार प्रिंस घर के पीछे खेत में खेल रहा था। इसी बीच खेत के ऊपर से गुजरे 440 वोल्ट का तार टूटकर अचानक प्रिंस के ऊपर गिर गया, जिससे वह बेहोश हो गया। बाद में आनन फानन में परिजनों ने प्रिंस को गांवा अस्पताल लाया, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना के बाद आक्रोशित लोगों ने गांवा पावर सब स्टेशन के पास सड़क जाम कर दिया और बिजली विभाग के लापरवाह कर्मचारियों पर मुकदमा दर्ज करने की मांग करने लगी। आक्रोशित ग्रामीणों का कहना था कि बिजली विभाग की लापरवाही से घटना घटी है। कई बार जर्जर तार को बदलने के लिए बोला गया था, लेकिन बिजली विभाग ने इस पर ध्यान नहीं दिया। बाद में थाना प्रभारी महेश चंद्र के द्वारा कार्रवाई का आश्वासन मिलने पर लोगों ने सड़क जाम हटा लिया। झारखंड पुलिस को जल्द पेट्रोलिंग के लिए मिलेंगी 470 नई गाड़ियां, थानों का होगा आधुनिकीकरण। झारखंड पुलिस को पुराने और खटारा पेट्रोलिंग वाहन से छुटकारा मिलने वाला है। जल्द ही झारखंड पुलिस को 470 नए बोलेरो वाहन मिलने वाले हैं। इसे लेकर गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के पास झारखंड पुलिस मुख्यालय ने प्रस्ताव भेजा है, जिसे मंजूरी मिलते ही वाहनों की खरीदारी शुरू की जाएगी। इससे पहले झारखंड पुलिस ने सत्तर नए बोलेरो वाहन खरीदे थे, जिसे राज्य के अलग अलग जिलों में आवंटित किया गया। पेट्रोलिंग के लिए झारखंड पुलिस आधुनिकीकरण मद की राशि से नए वाहन खरीदेगी। सरकार के पास इसके लिए पर्याप्त फंड है। जानकर हैरानी होगी कि झारखंड में पाँच थानों में सैंतालीस थाने आज भी ऐसे हैं जहां पुलिसकर्मियों के पास एक गाड़ी तक नहीं है। इन थानों का काम राम भरोसे चल रहा है। बता दें कि पिछले दिनों राज्य सरकार ने ऐलान किया था कि राज्य में पुलिस के संसाधन में रुपयों की कमी बाधा नहीं बनेगी, इसलिए सरकार के पास पर्याप्त फंड है, जिससे झारखंड पुलिस के संसाधनों को और मजबूत बनाया जाएगा। सिंहभूम लोकसभा में थम गया प्रचार, उपायुक्त ने प्रेस वार्ता कर दी जानकारी। कुल 518 मतदान कर्मी हुए रवाना। शनिवार को शाम पाँच बजे सभी पार्टियों का चुनावी जनसभा व प्रचार प्रसार थम गया। इसको लेकर पश्चिमी सिंहभूम उपायुक्त कपिल चौधरी ने प्रेस वार्ता कर जानकारी दी। इस दौरान उपायुक्त ने बताया कि जिले भर से अति नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के लिए हवाई मार्ग के एक सौ तिरासी लोगों के अलावा सड़क व ट्रेन मार्ग से कुल 518 कर्मी रवाना हुए। प्राथमिकता के आधार पर सबसे ज्यादा गुदड़ी, मनोहरपुर, आनंदपुर, छोटा नागरा हेलीकॉप्टर से ड्रॉप कराया गया। अचानक से बारिश शुरू होने के कारण सात मतदान कर्मियों को उनके जो है गंतव्य स्थान तक नहीं ले जाया गया। इन्हें आज रविवार को दोबारा भेजा जाएगा। सिंहभूम Loksabha chunav में शनिवार शाम को प्रचार का समय समाप्त हो जाने पर सभी पार्टियों ने अपना प्रचार प्रसार बंद कर दिया है। वहीं उपायुक्त ने बताया है कि किसी भी तरह का आचार संहिता उल्लंघन होने पर सीधी कार्रवाई होगी।
साइक्लोनिक सर्कुलेशन के कारण झारखंड में बदला मौसम का मिजाज, कई क्षेत्रों में तेज हवाओं के साथ हुई बारिश। साइक्लोनिक सर्कुलेशन के कारण झारखंड में पिछले तीन दिनों से हो रही बारिश से मौसम ने करवट बदल ली है। बारिश से एक और जहां तापमान में गिरावट आई है, वहीं लोगों को गर्मी से भी राहत मिली है। शनिवार को भी कई क्षेत्रों में दोपहर बाद मौसम में बदलाव हुआ और कई क्षेत्रों में तेज हवाओं के साथ बारिश हुई है, तो कई क्षेत्रों में हल्के से लेकर मध्यम दर्जे की बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग की ओर से कहा जा रहा है कि पंद्रह मई तक झारखंड में मौसम का मिजाज बदला रह सकता है। इस दौरान कहीं कहीं रुक रुक कर बारिश हो सकती है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान सामान्य से नीचे रह सकता है। वहीं आज बारह से पंद्रह मई तक राज्य में कई स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। कहीं कहीं गर्जन के साथ भी बारिश हो सकती है। इस दौरान अधिकतम तापमान पैंतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास हो सकता है। गिरिडीह के पूर्व विधायक जयप्रकाश जेएमएम से निलंबित, बोले जनता के आह्वान पर लड़ रहा हूं चुनाव, जीत का है भरोसा। जेएमएम झारखंड मुक्ति मोर्चा ने गिरिडीह के पूर्व विधायक जयप्रकाश वर्मा को पार्टी से निलंबित कर दिया है। जेएमएम की तरफ से जारी किए गए पत्र में लिखा है कि दो हज़ार चौबीस के आम चुनाव में आपके द्वारा कोडरमा निर्वाचन क्षेत्र से नामांकन किया गया है, जो गठबंधन धर्म के विपरीत है। गिरिडीह जिला समिति के पत्र के आधार पर मिली सूचना के आधार पर आपको पार्टी के सभी पदों से मुक्त किया जाता है और पार्टी से निलंबित किया जाता है। पार्टी ने अधिसूचना जारी कर दी है कि कोडरमा लोकसभा सीट से वर्मा निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। उन्होंने इस सीट से निर्दलीय नामांकन पर्चा भरा है, जिसके बाद उसके खिलाफ पार्टी ने यह कार्रवाई की है। दूसरी तरफ जयप्रकाश वर्मा ने कहा है कि कोडरमा लोकसभा क्षेत्र में पिछले पांच सालों में एक भी विकास का कार्य नहीं हुआ है। केंद्र सरकार यहां की जनता को बहकाकर उनसे मत लेने का प्रयास किया जा रहा है। इस बार यहाँ की जनता ने वैसे लोगों की पहचान कर ली है। जनता के आह्वान पर उन्होंने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में अपना नामांकन दाखिल किया है। बीस साल तक बीजेपी ने पलामू को विकास से वंचित रखा, अब की बार जनता देगी वोट का चोट। कल्पना मुर्मू सोरेन। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन शनिवार को पलामू के चिनिया प्रखंड पहुंची और राजद प्रत्याशी ममता भुइयां के समर्थन में चुनावी सभा किया। कल्पना सोरेन ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा है कि यहाँ की बेटी व बहू को जनता ने स्वीकार कर लिया है। यह जन सैलाब दिख रहा है कि इसका छाप ऐसा होना चाहिए कि यह कभी नहीं मिटे। आपके सांसद ने यहाँ अपना मुंह भी कभी नहीं दिखाया। आपकी बेटी आपके पास रहेंगी। ईवीएम का नंबर और तारीख याद कर लीजिए और तेरह मई को वोट के रूप में छाप दीजिए। कल्पना सोरेन ने कहा है कि जुमले वाली सरकार को करारा जवाब देना है। जो एमपी बने हैं उन्होंने आपकी जो है आशाओं को, आपकी आकांक्षाओं को बर्बाद किया है। हेमंत जी को भी इन लोगों ने साजिश के तहत जेल भेजा है। Loksabha chunav को लेकर इन लोगों ने खेल खेला है। पीएम के आगमन को लेकर तैयारी तेज। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह झारखंड प्रभारी पहुंचे गिरिडीह, सभा स्थल का लिया जायजा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का गिरिडीह में आगमन को लेकर तैयारी तेज हो गई है।
शनिवार को भाजपा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह झारखंड प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी गिरिडीह के बिरनी प्रखंड स्थित पेशम पहुंचे। इस दौरान उन्होंने आगामी 14 मई को बगोदर विधानसभा के बिरनी प्रखंड के पेशम में आयोजित प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया और सभा स्थल का जायजा लिया। उन्होंने कार्यक्रम स्थल पर भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ बैठक कर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्यक्रम कैसे सफल हो, इस पर कार्यकर्ताओं को कई आवश्यक दिशा निर्देश दिया। बताया कि प्रधानमंत्री का गिरिडीह में होने वाला यह कार्यक्रम ऐतिहासिक होगा। इस कार्यक्रम में भारी संख्या में लोग पहुंचेंगे। कार में लग गई झपकी, हुआ हादसा, कार पेड़ से टकराई, पत्नी की हुई मौत, पति गंभीर रूप से घायल। बोकारो जिला अंतर्गत गोमिया प्रखंड के जमगडी निवासी पिंटू शाह की पत्नी कलावती देवी इकतीस वर्षीय की सड़क दुर्घटना में मौत हो गई, जबकि पति पिंटू शाह गंभीर रूप से घायल है। घायल पिंटू शाह का रामगढ़ में प्राथमिक उपचार के बाद रांची रेफर कर दिया गया है। वर्तमान में उसका इलाज रांची स्थित मेदांता अस्पताल में चल रहा है, जबकि उनकी पत्नी की मौत रामगढ़ सदर अस्पताल ले जाने के क्रम में हो गई। घटना के बारे में बताया जाता है कि ललपनिया रामगढ़ रोड के चोरगांवा के मुड़मलवा के पास शनिवार को सुबह तीन बजे अनियंत्रित कार पेड़ से टकरा गई। इस हादसे में कार में सवार पत्नी की मौत हो गई, जबकि उसका पति गंभीर रूप से घायल हो गया। कार इतनी जोर से पेड़ से टकराई कि उसका अगला हिस्सा पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है। घटना की सूचना पर ललपनिया थाना प्रभारी शशि शेखर घटना पर पहुंचे और वाहन को जब्त कर ललपनिया थाना लाए। शव को रामगढ़ सदर अस्पताल में पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को सौंप दिया गया। बीजेपी प्रदेश कार्यालय में मिलन समारोह, बाबूलाल ने फिर से गिनाई पीएम मोदी की उपलब्धियां। बीजेपी प्रदेश कार्यालय में शनिवार को मिलन समारोह का आयोजन किया गया। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जन कल्याणकारी नीतियों से प्रभावित होकर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, संगठन महामंत्री कर्मवीर सिंह, महामंत्री एवं राज्यसभा सांसद आदित्य साहू की मौजूदगी में शिवलाल महतो बीजेपी में शामिल हुए। उनके साथ बड़ी संख्या में उनके समर्थकों ने भी बीजेपी की सदस्यता ली। साहू ने सभी को ऑनलाइन सदस्यता दिलाई। मरांडी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पिछले दस वर्षों में गरीबों के लिए काम किया है, किसानों के लिए काम किया है, मां बहनों के लिए काम किया है, गांव के लिए काम किया है। आज तक किसी भी प्रधानमंत्री ने इतना काम नहीं किया। गरीबों को चार करोड़ घर देने का काम किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि फिर से सत्ता में आने पर बेघर गरीबों को घर दिया जाएगा। गरीबों को घर ही नहीं, गैस कनेक्शन, चूल्हा भी देने का काम किया है। उंगली में स्याही दिखाओ, रेस्टोरेंट में पाँच से दस परसेंट छूट पाएं। Loksabha chunav में मतदाताओं का उत्साह बढ़ाने के लिए रांची के होटल संचालकों ने अनोखी पहल की है। वोट देने वालों को वे खाना खाने पर पाँच से दस परसेंट की छूट देंगे। संचालकों ने कहा कि मतदान के दिन उंगली में स्याही का निशान दिखाने व वोटर आईडी कार्ड साथ लेकर आने पर लोगों को बिल में छूट मिलेगी। मतदान के दिन मेन रोड स्थित कावेरी और हरमू के जो है क्वास में पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी। वहीं होटलिप्स के संचालक रंजन प्रसाद ने इसकी सभी शाखाओं में स्याही का निशान दिखाने पर दस परसेंट की छूट का ऐलान किया गया है।
चौदह पोलिंग पार्टियां हेलीकॉप्टर से मतदान केंद्र के लिए रवाना। Loksabha chunav के चौथे चरण का चुनाव कल तेरह मई को होगा। इस फेज में तेरह मई को मतदान होगा। लोहरदगा संसदीय क्षेत्र में सुबह सात से शाम पाँच बजे तक वोट डाले जाएंगे। लोहरदगा जिला के दुर्गम व सुदूरवर्ती क्षेत्र के कुल चौदह मतदान केंद्रों के लिए चौदह पोलिंग पार्टियां शनिवार को रवाना हुई। रवाना होने से पूर्व पोलिंग पार्टियों ने ईवीएम का मिलान किया। सभी मतदान सामग्री उपलब्ध कराई गई। कुल चौदह मतदान केंद्रों में से तीन मतदान केंद्रों के लिए तीन पोलिंग पार्टियों को बीएस कॉलेज स्टेडियम से हेलीकॉप्टर के माध्यम से उनके बूथ तक पहुंचाया गया। बाकी के मतदान केंद्रों के लिए पोलिंग पार्टियां समाहरणालय परिसर लोहरदगा से निर्धारित वाहनों में रवाना हुई। झारखंड में बीजेपी के खिलाफ माहौल बनाएंगे दिल्ली के सीएम केजरीवाल। जेल से निकलते ही हेमंत सोरेन के लिए कह डाली यह बात। आम आदमी पार्टी आपके अध्यक्ष और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल झारखंड में भाजपा के खिलाफ माहौल बनाने आएंगे। शनिवार को अंतरिम जमानत पर रिहा होने के बाद अपने संबोधन में यह बात कही। सीएम केजरीवाल ने इसके संकेत देते हुए पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का उल्लेख किया। उन्होंने सीएम पद से जो है त्यागपत्र नहीं देने की वजह बताते हुए यह भी कह डाला है कि हेमंत सोरेन को भी इस्तीफा नहीं देना चाहिए था। हेमंत सोरेन के प्रति उनकी नरमी आरंभ से है। हेमंत सोरेन भी दिल्ली सरकार के कामकाज के साथ साथ अरविंद केजरीवाल के तौर तरीके को फॉलो करते हैं और दोनों हर मोर्चे पर एक दूसरे के साथ खड़े दिखते हैं। रांची पुलिस जल्द जमीन दलालों और बिचौलियों पर कसेगी नकेल, एसएसपी ने दिया निर्देश। रांची पुलिस ने दागी जमीन दलालों और बिचौलियों पर नकेल कसने की तैयारी शुरू कर दी है। पिछले दिनों वरीय पुलिस अधीक्षक ने एक शिकायती नंबर जारी किया था, जिस पर जमीन के कब्जे से संबंधित शिकायतों के लिए जो सूचना देने की अपील की थी। रांची पुलिस दागी कारोबारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए थाना स्तर पर तैयारी कर रही है। विशेष अभियान चलाकर जमीन बिचौलियों दलालों को गिरफ्तार करने की भी योजना बनाई गई है। जो पुलिसिया कार्रवाई से भागते फिर रहे हैं उनमें कई वांछित भी हैं। पुलिस ने ऐसी सूची तैयार की है जिसमें वांछित जमीन बिचौलियों की काफी दिनों से तलाश थी। अब तक पचास से अधिक जमीन दलालों से संबंधित मामले सामने आए हैं, जिसमें पुंदाग, अरगोड़ा, ओरमांझी, लोअर बाजार, पंडरा, सुखदेव नगर, नामकुम, हटिया, हिसाग, सिंहमोड़, तुपुदाना, हिनू, बिरसा चौक, हवाई नगर, हटिया रेलवे स्टेशन, चुटिया और अन्य जगहों की जमीन ब्रोकरों की लिस्ट बनाई गई है। छत्तीसगढ़ में गर्लफ्रेंड संग बाइक पर रोमांस कर रहा था झारखंड का लड़का, एसपी ने दौड़ाकर धर लिया। फिर छत्तीसगढ़ के जशपुर में गर्लफ्रेंड के साथ झारखंड का लड़का बेखबर रोमांस कर रहा था। लड़का इस बात से अनजान था कि उसके पीछे से पुलिस की गाड़ी आ रही है। इतना ही नहीं, गाड़ी में बैठे एसपी उसकी सारी हरकत नोटिस कर रहे हैं। एसपी शशि मोहन सिंह ने प्रेमी जोड़े को दौड़ाकर पकड़ा। इसके बाद उनका चालान काटा। बता दें कि लड़का झारखंड के सिमडेगा के गौमाला का रहने वाला है। उसकी उम्र बीस साल है, वही उसकी प्रेमिका की आयु अठारह साल है। सड़क पर इनके मौज मस्ती का एक वीडियो भी सामने आया है और वायरल हो रहा है।
सीएम चंपई सोरेन खराब मौसम के कारण नहीं पहुंच सके खरसावां, कालीचरण मुंडा बोले संविधान बदलना चाहती है बीजेपी। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले के खरसावां में शनिवार को इंडी गठबंधन की चुनावी सभा में खराब मौसम के कारण सीएम चंपई सोरेन नहीं पहुंच सके। दोपहर करीब दो बजे के बाद तेज आंधी चलने लगी। मंच से जानकारी दी गई कि रांची से दो बार हेलीकॉप्टर ने उड़ान भरने का प्रयास किया, लेकिन मौसम खराब होने के कारण हेलीकॉप्टर उड़ान नहीं भर सका। इसके बाद में झामुमो कांग्रेस के नेताओं ने चुनावी सभा को संबोधित किया। सभा को खूंटी से कांग्रेस प्रत्याशी कालीचरण मुंडा, खरसावां विधायक दशरथ गागराई, जिला परिषद अध्यक्ष सोनाराम बोदरा समेत अन्य नेताओं ने संबोधित किया। खरसावां के मैक्सी टैक्सी स्टैंड मैदान में इंडिया गठबंधन की ओर से चुनावी सभा का आयोजन किया गया। सभा को संबोधित करते हुए खूंटी से इंडी गठबंधन कांग्रेस के प्रत्याशी कालीचरण मुंडा ने कहा है कि केंद्र की भाजपा सरकार ने दिल्ली में नया संसद भवन बनाया, अब नया संविधान बनाने की तैयारी कर रही है। आदिवासियों का अस्तित्व जल, जंगल व जमीन से है। यहाँ के जल, जंगल व जमीन पर देश के पूंजीपतियों की नज़र है। कांग्रेस शासन काल में ही जल, जंगल, जमीन की रक्षा करने कानून और एक्ट बनाए गए हैं, लेकिन मौजूदा केंद्र सरकार ने इन कानूनों को जो है शिथिल कर दिया है। मतदान केंद्रों में तंबाकू पदार्थों का उपयोग पूर्ण रूप से रहेगा वर्जित। उपायुक्त Loksabha chunav के चौथे और छठे चरण में होने वाले मतदान में रांची जिला के संबंधित विधानसभा क्षेत्रों के सभी बूथों पर तंबाकू पदार्थ पूर्ण रूप से वर्जित रहेगा। इनमें सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, पान मसाला, जर्दा शामिल हैं। इस संबंध में जिला निर्वाचन पदाधिकारी शाह उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा की ओर से शनिवार को आदेश जारी किया गया है। रांची जिला में चौथे चरण के तहत तेरह मई को खूंटी लोकसभा क्षेत्र के तहत तमाड़ विधानसभा क्षेत्र एवं लोहरदगा लोकसभा क्षेत्र के मांडर विधानसभा क्षेत्र में मतदान होना है, जबकि छठे चरण के तहत 25 मई को रांची संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के तहत सिल्ली, खिजरी, रांची, हटिया एवं कांके विधानसभा क्षेत्र के सभी मतदान केंद्रों पर वोट डाले जाएंगे। उन सभी जो विधानसभा क्षेत्रों के जो है मतदान केंद्रों पर तंबाकू पदार्थ, सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, पान मसाला, जर्दा इत्यादि के उपयोग पर पूर्ण रूप से वर्जित रहेगा। झारखंड के लुटेरों से प्रदेश के साथ देश को भी बचाना है, तमाड़ में बोले अर्जुन मुंडा। बारिश और आंधी के बीच रांची के तमाड़ में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए अर्जुन मुंडा ने कहा है कि झारखंड के लुटेरों से प्रदेश के साथ देश को भी बचाना है। कहा, झारखंड में जो राजनीति चल रही है, जिस तरीके से झारखंड को लूटा जा रहा है और मंत्री के पीएस के नौकर के घर से करोड़ों नकद मिल रहे हैं, तो मंत्री का क्या हाल होगा, बाकी मंत्रियों का क्या हाल होगा, इससे समझा जा सकता है। इस हालात के लिए झारखंड बना था क्या? ये लुटेरों की जमात है। इन लुटेरों से झारखंड और देश को भी बचाना है। हल्की बारिश में ही खुली देवघर नगर निगम की पोल, बाबा मंदिर का शिवगंगा लेन हुआ जलमग्न। शनिवार की शाम को मेघ गर्जन के साथ हुई हल्की बारिश ने देवघर नगर निगम के सफाई व्यवस्था की पोल खोलकर रख दी है।
शनिवार शाम को हुई बारिश से बाबा मंदिर के समीप स्थित शिवगंगा लेन पूरी तरह से जलमग्न हो गया। नाली ओवरफ्लो कर सड़क पर बहने लगा, जिससे स्थानीय निवासी व दुकानदारों के अलावा श्रद्धालुओं को आवागमन में भारी परेशानी का सामना करना पड़ा। बताया जा रहा है कि शिवगंगा से बाबा मंदिर जाने वाले मार्ग में नाली का अतिक्रमण किए जाने से नाली की सफाई सही तरीके से नहीं हो पाता है। स्थानीय निवासी व दुकानदारों ने नाली का अतिक्रमण कर दुकान लगाने का काम भी करते हैं। हालांकि देवघर नगर निगम के नगर आयुक्त सह प्रशासक योगेंद्र प्रसाद समय समय पर समीक्षा बैठक कर बरसात के पूर्व शहर की सफाई व्यवस्था मजबूत करने व नाली को जाम मुक्त करने का निर्देश दिया है, लेकिन शनिवार शाम हुई हल्की बारिश ने नगर निगम की पोल खोलकर रख दिया है। शिवगंगा लेन के जलमग्न होने से स्थानीय लोगों में जिला प्रशासन व नगर निगम के प्रति भारी आक्रोश जता है। 12 मई से रांची में फुटबॉल का सबसे बड़ा लीग होगा शुरू, 32 टीमों के बीच होगा महामुकाबला। रविवार से सत्र 2024-25 के सीनियर डिवीजन फुटबॉल लीग की शुरुआत हो जाएगी। छोटा नागपुर एथलेटिक्स एसोसिएशन CAA की ओर से खेले जाने वाले लीग के सभी मैच पहली बार होटवार के खेलगांव में खेले जाएंगे। CAA के महासचिव आसिफ नईम ने बताया कि हर दिन दो ग्राउंड में दो दो मैच खेले जाएंगे। 32 टीमों को चार ग्रुप में बांटा गया है। सभी ग्रुप में आठ आठ टीम को रखा गया है। हर ग्रुप से टॉप दो टीम नॉकआउट के लिए क्वालिफाई करेगी। हर दिन चार मैच खेले जाएंगे। सीनियर डिवीजन लीग के सबसे कम अंक आने वाली दो टीम जो है रेलीगेट होकर बी डिवीजन में चले जाएंगे। पहली बार लीग का आयोजन मई से शुरू कराया जा रहा है ताकि इस समय पर लीग खत्म हो जाए। सिल्ली पॉलिटेक्निक कॉलेज में कॉन्फ्रेंस का शुभारंभ, सुदेश महतो ने कही ये अहम बात। आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने सिल्ली पॉलिटेक्निक कॉलेज में कहा कि पढ़ाई के प्रति समर्पित होकर अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए परिश्रम ही एकमात्र विकल्प है। युवा अपने विचारों व ज्ञान के साथ नए कौशल ग्रहण करें। सिल्ली विधानसभा को शिक्षा के क्षेत्र में ऊंचाइयों पर ले जाने और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से समाज में सकारात्मक परिवर्तन लाने की दिशा में हम निरंतर कार्य कर रहे हैं। बता दें कि सिल्ली पॉलिटेक्निक कॉलेज में रिसेंट ट्रेंड्स इन जो है जो है computational and mathematical analysis and engineering and science विषय पर आयोजित दो दिवसीय कॉन्फ्रेंस का शुभारंभ हुआ। महतो ने कहा कि क्षेत्र के बच्चों को गुणवत्तापूर्ण तकनीकी शिक्षा मिले, इसी सोच और संकल्प के साथ हमने सिल्ली पॉलिटेक्निक कॉलेज की शुरुआत की थी। आज इस संस्थान से पढ़ाई पूरी कर चुके कई छात्र छात्राएं देश के विभिन्न प्रतिष्ठान संस्थानों में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। यह हम सभी के लिए गौरव का विषय है। विवाह में ले जाने की बात बोलकर पिता ने मासूम भाई बहन को चैनपुर लाकर छोड़ दिया। एक पिता अपने दो बच्चों को विवाह में ले जाने की बात बोलकर घर से निकला और चैनपुर में लाकर छोड़ दिया। चैनपुर थाना क्षेत्र के तिगावल गांव से शनिवार की देर शाम पुलिस ने दोनों मासूम बच्चों को बरामद किया है। चैनपुर पुलिस को सूचना मिली कि दो बच्चे पिछले तीन दिनों से जो है तिगावल गांव में हैं, जिनके परिजनों का कुछ अता पता नहीं है। इसके बाद चैनपुर पुलिस दोनों बच्चों को अपने साथ चैनपुर थाना ले आई। पुलिस के पूछताछ में बच्चों ने बताया है कि वे दोनों भाई बहन हैं। लड़के का नाम आनंद कुमार उम्र पाँच वर्षीय, वही लड़की का नाम रीता कुमारी उम्र चार वर्षीय है। आनंद कुमार ने बताया कि पिता का नाम महिल है, माता का नाम रानी देवी है, गांव रानीगंज है। बातचीत से दोनों बच्चे बिहार के लग रहे हैं। उसने बताया कि पिता हमें शादी में ले जाने के नाम पर घर से लेकर चले और यहां छोड़कर भाग गए। वह चैनपुर पुलिस ने बताया है कि दोनों मासूम बच्चों के परिजनों की खोजबीन की जा रही है। फिलहाल दोनों बच्चों को जेएसएलपीएस महिला समूह के पास भेजने की तैयारी चल रही है। पलामू में कई में कई बड़े नाम के आर्म्स लाइसेंस रद्द। पूर्व स्पीकर का बेटा, पूर्व मंत्री के भाई, डीएसपी, थाना प्रभारी सहित 320 का रद्द हुआ लाइसेंस। पलामू में पूर्व स्पीकर इंटर सिंह नामधारी के पुत्र दिलीप सिंह नामधारी, पूर्व मंत्री के एन त्रिपाठी के भाई धनंजय त्रिपाठी, नंद गोपाल त्रिपाठी, व्यवसायी रामदास साहू, भाजपा नेता विभाकर नारायण पांडे, एसडीओ ऑफिस के सहायक सूरज कुमार राम सहित 320 आर्म्स लाइसेंस धारियों का लाइसेंस जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त शशि भूषण ने रद्द कर दिया है। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त शशि रंजन ने रद्द कर दिया है। आर्म्स लाइसेंस कैंसिल होने वालों में सरकारी सेवक में उच्च अधिकारी से लेकर सहायक तक शामिल हैं। साथ ही राजनेता, नेता के परिवार के सदस्य जो है व्यवसायियों, आपराधिक गतिविधियों में शामिल लोगों के हथियार का भी लाइसेंस रद्द किया गया। जिले में चौदह सौ सत्तावन आर्म्स लाइसेंसधारी हैं, जिसमें से इकतालीस को सुरक्षा समिति की बैठक में आर्म्स जमा करने से छोड़ दिया गया है। 320 ऐसे लाइसेंसधारी रहे जिन्होंने अपने शस्त्र का सत्यापन नहीं कराया, शस्त्र को स्थानीय थाने में भी जमा नहीं कराया और न ही जमा को विमुक्ति हेतु स्क्रीनिंग समिति के बैठक में आवेदन दिया था। नियम का पालन नहीं करने वाले सभी आर्म्स लाइसेंसधारियों को लाइसेंस रद्द किए जाने का आदेश पत्र जिला शस्त्र शाखा से जारी किया गया है।
तो ये थी आज की झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह से झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो अभी के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट खबरों के साथ। धन्यवाद।